जब भी मैं किसी यूट्यूबर से मिलती हूँ तो उसकी एक ही बात होती है, भाई यूट्यूब पर कामयाब होना है तो consistency is the key to success on YouTube. यानी अगर कंसिस्टेंट हो जाओगे तो यूट्यूब पर कामयाब हो जाओगे। तो भाई एक सवाल पूछा मुझे किसी यूट्यूबर ने कि भाई छः महीने तक मैं यूट्यूब पर काम नहीं कर सकता, मेरी कोई मजबूरी है, छः महीने तक मैं काम नहीं करना चाहता, तो क्या होगा? क्या यूट्यूब मेरा चैनल डीमोनेटाइज कर देगा या मेरे चैनल पर क्या असर पड़ेगा, नुकसान होगा, फ़ायदा होगा? आप प्लीज़ इस बात का जवाब दें। तो इस छोटी सी वीडियो में पूरा फ़ायदा और नुकसान बताने वाली हूँ और साथ साथ मैंने यूट्यूब टीम से बात भी की है, आपको पूरा खुलासा करने वाली हूँ कि भाई क्या होने वाला है। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों अगर हम छः महीने तक अपने चैनल को बिल्कुल छोड़ दें और उस पर ना कोई वीडियो अपलोड करें, ना कम्युनिटी पोस्ट डालें, ना लाइव स्ट्रीमिंग करें, ना शॉर्ट्स वीडियोज़ डालें, तो होगा क्या? तो दोस्तों जिस तरह हम एक पौधे को पानी देते हैं ना तो वो बड़ा होता जाता है, इसी तरह हम अपनी ऑडियंस को एक एक वीडियो डालते जाते हैं, अपलोड करते जाते हैं, तो हमारा ऑडियंस के साथ एक कनेक्शन बनता जाता है। तो अगर आप छः महीने तक अपने चैनल को बिल्कुल भूल जाएंगे और उस पर आप कोई भी एक्टिविटी नहीं करेंगे, कम्युनिटी पोस्ट डालने में एक मिनट लगता है, लाइव स्ट्रीमिंग आप कर सकते हैं, शॉर्ट्स वीडियोस डाल सकते हैं। अब शॉर्ट्स का भी ऑप्शन आ गया है 2023 के बाद, शॉर्ट्स से भी आप लोग अर्निंग कर सकते हैं और शॉर्ट वीडियोस भी मोनेटाइज हो रही हैं। तो भाई अगर इस कंडीशन में अगर आप कोई भी वीडियोस नहीं डालेंगे छः महीने तक, तो अगर आपके लाखों में भी व्यूज़ आते थे और आपके सब्सक्राइबर्स भी लाखों में हैं, लेकिन अगर आप छः महीने बाद मैं बोलूँ मैं कंसिस्टेंट हो जाऊँगा, मैं लगातार वीडियोस डालता रहूँगा, तो आपको शुरू में बहुत ज़्यादा परेशानी होगी, आपकी वीडियोस पे जो व्यूज़ आएंगे वो ना होने के बराबर होंगे। तो भाई ये गलती आप कभी भी मत करें। और जब मैंने यूट्यूब टीम से बात की तो उनका भी यही कहना था, और जो मैंने एक दो सर्कल में अपने यूट्यूबर्स को देखा है जिन्होंने साल भर कोई वीडियो अपलोड नहीं की या छः महीने तक अपने चैनल को हाथ नहीं लगाया, तो भाई उनका भी चैनल एक आध का चैनल डीमोनेटाइज हो गया। यानी जो हमने इतनी मेहनत की, एक हज़ार सब्सक्राइबर, चार हज़ार घंटे जो हम इतनी मेहनत करके दिल लगा के अपने सब्सक्राइबर्स पूरे करते हैं और फिर अपना एक यूट्यूब चैनल बनाते हैं, उस पर वीडियो एडिट करते हैं, थंबनेल बनाते हैं, एसईओ करते हैं और पता नहीं क्या कुछ करते हैं, तो सारी की सारी मेहनत बर्बाद हो सकती है, यानी आपका चैनल डीमोनेटाइज हो सकता है। ये मैं कंफर्म इसलिए नहीं कह रही क्योंकि कुछ लोगों का डीमोनेटाइज हुआ है और कुछ लोगों ने बीच में कुछ ना कुछ एक्टिविटी की है तो उनका चैनल रहा सेव। तो भाई इस तरह आप क्यों रिस्क लें अपने यूट्यूब चैनल के साथ। तो छः महीने तक अगर आप काम नहीं करना चाहते तो आप यूट्यूब की जो फीचर्स हैं वो इस्तेमाल करें, यानी अनलिस्ट करके चले जाएं वीडियो, या वीडियो बना के प्राइवेट कर जाए, जब आपके पास टाइम हो तो उसको आप पब्लिश कर दें। तो इससे क्या होगा कि अगर आप छः महीने काम नहीं भी करना चाहते और अपना कोई वेकेशन पे जाना चाहते हैं तो आपकी वीडियो ऑटोमेटिकली यूट्यूब पर अपलोड होती रहेगी। तो भाई ये हो गया आपका सोल्यूशन। I hope दोस्तों आपको कुछ ना कुछ नई मालूमात ज़रूर मिली होगी। वीडियो को अभी से लाइक कर दें, चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे दबा दें, क्योंकि मैं इस तरह के हेल्पफुल कंटेंट हमेशा ही आप लोगों के लिए बनाती रहती हूँ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।